हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं कि आखिर किसकी जीत होगी, आपके पर्सन फाइनली किसको चूज़ करेंगे, आपको के third party को। सो रीडिंग timeless है, कलेक्टिव है, सभी साइन, सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लोग इस रीडिंग को ओपनली चेक कर सकते हैं। सो timeless है, टाइम की कोई पाबंदी नहीं है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी। सो कलेक्टिव लेवल पे प्लीज़ डिवाइन यूनिवर्स एंजल्स बताइए मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स के पार्टनर्स की लाइफ में third party को लेकर क्या चल रहा है। ओम साई राम। third party को लेकर आपके पर्सन की लाइफ में क्या चल रहा है। फर्स्ट कार्ड आया है हमारा सेवन ऑफ सोर्ड, सेकेंड आया है किंग ऑफ कप्स, थर्ड आया है हमारा द वर्ल्ड, फोर्थ आया है हमारा किंग ऑफ सोर्ड्स। ओके, एक मयान में दो तलवारें ऑलरेडी आ चुकी हैं। नेक्स्ट आया है हमारा बॉटम का पेज ऑफ वैंड्स। कुछ और कार्ड्स लेते हैं। द एम्परर, किंग्स ही किंग्स हैं यहाँ पर, and ace of wands. Okay, वैसे तो ये रीडिंग फ्रेंड्स सभी जोडियक साइंस के लिए है, बट स्टिल कुछ जोडियक साइंस यहाँ पर बहुत प्रोमिनेंट हैं और वो हैं Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Pisces and Scorpio, Gemini, Libra and Aquarius. So ये कार्ड्स क्या बताते हैं, मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ फ्रेंड्स कि आपके पर्सन, आपके पर्सन काफ़ी ईगोइस्टिक हैं, काफ़ी एटीट्यूड रखते हैं and third party, third party उन्हें बहुत मैनिपुलेट कर रही है। शुरुआती सेवन ऑफ सोर्ड से हुई है। third party उन्हें इतना गुमराह कर रही है और अपना इतना प्यार जताने की कोशिश कर रही है, अपना इतना सपोर्ट दिखाने की कोशिश कर रही है, जिसकी वजह से आपके पर्सन ना चाहते हुए भी इमोशनली third party के साथ काफ़ी ज़्यादा स्टक हो गए हैं। एंड जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, मैं यहाँ पे शुगर कोट बिल्कुल नहीं करूँगी, क्योंकि मैं यहाँ पे देख रही हूँ, मैं यहाँ पे फील कर पा रही हूँ कि आप दोनों के बीच में इस टाइम third party सिचुएशन बहुत स्ट्रांगली चल रही है। चाहे वो इनकी फैमिली हो, इनके पेरेंट्स हो, या फिर इनका कोई अनदर रोमांटिक पर्सन हो, उनके मैनिपुलेशन में ये पर्सन टोटली आ चुके हैं। आपके फेवर में ये पर्सन डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि third party सिचुएशन ने इन्हें इतना मैनिपुलेट किया है, इतना गुमराह किया है, इमोशनली ब्लैकमेल किया है कि ये पर्सन टोटली उनके ऊपर स्टक हो गए हैं।
यहाँ पे मैं स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आपके पर्सन इमोशनली third party को पूरी तरह से अपना कर बैठे हैं, आंख बंद करके third party पर भरोसा करके बैठे हैं, ट्रस्ट करके बैठे हैं। और third party काफ़ी डोमिनेटिंग भी है, जो कि आपके पर्सन के इमोशंस का, उनके विश्वास का, उनके ट्रस्ट का गलत फ़ायदा उठा रही है और कहीं ना कहीं उन्हें उनके अकॉर्डिंग चलने पर मजबूर कर रही है। आपके पर्सन का जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, फुल ऑन कंसंट्रेशन, चाहे वो दबाव में आकर हो, चाहे वो इंटेंशनली हो, चाहे वो अनइंटेंशनली हो, पूरा फोकस third party situation पर है। और जो third party इनको कह रही है, ये तकरीबन वैसा ही करने के बारे में सोच रहे हैं, उसी के अकॉर्डिंग चलने के बारे में सोच रहे हैं। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आप इनको समझा समझा कर थक चुके हो एंड आपके पर्सन उस टाइम पर जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हो, आपकी कुछ भी सुनने को रेडी नहीं है। चाहे वो third party के दबाव में, कुछ लोगों के लिए मैं फील कर पा रही हूँ कि third party डोमिनेंट है और उसके दबाव में आकर उन्हें ये सब करना पड़ रहा है। एंड वहीं मैं कुछ लोगों के लिए देख पा रही हूँ कि third party ने उन्हें इमोशनली इतना मैनिपुलेट किया है कि वो उन पर आंख बंद करके भरोसा करने पर मजबूर हो गए हैं और उन्हें उनके अलावा और किसी का चेहरा नज़र नहीं आ रहा। वही उनको उनकी दुनिया दिखाई देती है, उनकी लाइफ दिखाई देती है और वो उन्हीं के अकॉर्डिंग चल रहे हैं। मैं यहाँ पे ये भी फील कर पा रही हूँ कि third party को लेकर काफ़ी अट्रैक्शन है इनका। अगर कोई अनदर रोमांटिक पर्सन इनकी लाइफ में है तो काफ़ी अट्रैक्शन है इनका और ये एकदम उनकी तरफ खींचे चले जा रहे हैं विदाउट एनी रीज़न, जिसकी वजह से कई लोगों की तो मैरिज लाइफ स्पॉइल हो रही होगी क्योंकि आपके हस्बैंड या आपकी वाइफ को कोई और पसंद आ गया होगा। और कई लोग जो सिंगल हैं वो भी परेशान हो रहे होंगे क्योंकि आपके पार्टनर्स को कोई और पसंद आ गया है और इस टाइम वो आपके ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे। जब आप उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं, तो वो काफ़ी गुस्सा होते हैं, आपको इग्नोर करते हैं। एंड डेफिनेटली मैं यहाँ पे फील कर पा रही हूँ कि इनका पूरा फोकस इस टाइम third party situation है। बिल्कुल शुगर कोटेड रीडिंग नहीं है, जो कार्ड्स बता रहे हैं directly I am going to tell you. And one nineteen twenty eight ten seven sixteen twenty five four twenty two thirty one thirteen three twelve twenty one thirty, ये डेट्स आप लोगों के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट, काफ़ी प्रोमिनेंट हो सकती हैं। अब मैं चेक करने की कोशिश करूँगी कि आपके पर्सन की आपके लिए एनर्जीज़ क्या हैं। ये तो एनर्जीज़ आई हैं third party के लिए, आपके लिए एनर्जीज़ क्या हैं। ओम साई राम। आपके लिए सेलिब्रेशन का कार्ड है। आपके लिए नेक्स्ट कार्ड है हमारा क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। आपके लिए नेक्स्ट कार्ड है one more card and five of wands, जो कि मैंने ऑलरेडी देखा। और बॉटम में है हमारा The hanged man. आपके पर्सन डेफिनेटली आपके कनेक्शन के बारे में सोचते हैं, ऐसा नहीं है कि वो सोचते ही नहीं हैं। वन मोर कार्ड लेती हूँ। डेफिनेटली आपके कनेक्शन के बारे में सोचते हैं। हमारे पास आया है फोर ऑफ पेंटिकल्स। आप दोनों के कनेक्शन के बारे में सोचते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर वो third party में इतने ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं तो आपके कनेक्शन के बारे में नहीं सोच रहे हैं। यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स है। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन third party situation में एंड आप दोनों के बीच में बैलेंस बनाकर तीनों के साथ जो है इंजॉय करना चाहते हैं, एक बैलेंस को मेंटेन करना चाहते हैं एंड then इस कनेक्शन में कुछ आगे परफॉर्म करना चाहते हैं। आपको पर्स, आपके पर्सन को पता है कि आप उनका वेट कर रहे हैं और कहीं ना कहीं वो भी आपका वेट कर रहे हैं उस राइट टाइम तक जब तक third party situation and आपके बीच में, आपके रिश्ते के बीच में बैलेंस नहीं बन पाता। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि अगर उनकी लाइफ में third party situation उनकी फैमिली है तो मैं आपको बता दूँ कि ये एक जेन्युइन है कि वो फैमिली की येस के साथ आपके साथ शादी या रियूनियन करना चाहते हैं, तो डेफिनेटली वो वेट कर रहे हैं आप दोनों के बीच में एक रिकन्सिलेशन का, एक समझौते का, एक बैलेंस का एंड then इस कनेक्शन में आगे बढ़ना चाहते हैं। लेकिन स्टिल अगर उनकी लाइफ में कोई अनदर रोमांटिक पर्सन है तो मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ एक मयान में दो तलवारें नहीं रह सकती जिस तरह, लेकिन ये पर्सन चाह रहे हैं कि वो भी रहें और आप भी रहें और ये पर्सन दोनों को लेकर पॉजेसिव और ऑब्सेसिव हो रहे हैं। यहाँ मैं क्लियरली देख पा रही हूँ कि अगर आप किसी और से कांटेक्ट करते हैं, अगर आप कहीं और वेडिंग करना चाहते हैं, अगर आप किसी और को पसंद करते हैं तो आपके पर्सन को एकदम से गुस्सा आ जाता है। लेकिन वो अगर किसी और को पसंद करते हैं और आप इस बात को टोकते हो या फिर आप नाराज़गी जाहिर करते हो तो आप दोनों में आर्ग्यूमेंट्स हो जाते हैं, झगड़ा हो जाता है, मनमुटाव हो जाता है और आपके पर्सन ऐसे बिहेव करते हैं कि जैसे आप उन्हें नहीं टोको, वो जो कर रहे हैं उन्हें करने दो, लेकिन आप उनके अकॉर्डिंग चलो। ऐसी वाइब्रेशंस कई लोगों के लिए आ रही है। मैं यहाँ पे ये भी फील कर पा रही हूँ फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड है कि third party situation की वजह से आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा मसले खड़े हो चुके हैं ऑलरेडी। third party जो सिचुएशन है आ, या फिर आपके बीच में जो लोग हैं उन लोगों ने आपकी, आपके पर्सन के साथ काफ़ी लड़ाइयाँ कराई हैं और अभी भी करा रहे हैं। तो आप दोनों के बीच में बहुत सारे लोग हैं जो आप दोनों को एक होने से रोक रहे हैं। लेकिन इतनी नाराज़गी के बावजूद, इतनी लड़ाइयों के बावजूद आपके पर्सन अभी भी आपको लेकर पॉजिटिव हैं और कहीं ना कहीं third party situation में बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं आप दोनों के बीच में। लेकिन स्टिल अगर मैं वही कहूँगी जो कि मैंने बोला, अगर इनकी लाइफ में कोई अनदर रोमांटिक पर्सन है, क्योंकि यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स है और तीनों वुमेन्स हैं, तो डेफिनेटली वो चीज़ें इनके माइंड में हो सकती हैं कि इनकी वाइफ भी खुश रहे और इनकी गर्लफ्रेंड भी खुश रहे, या फिर इनके हस्बैंड भी खुश रहे और इनके बॉयफ्रेंड भी खुश रहें। और आपको लेकर ये बहुत पॉजिटिव हैं, आपको अपने अकॉर्डिंग चलाने की कोशिश कर रहे हैं और खुद third party situation के अकॉर्डिंग चल रहे हैं। जो पर्सन third party situation के मैनिपुलेशन का शिकार है, जो पर्सन third party situation से डोमिनेंट हो रहा है, वही पर्सन आपको डोमिनेंट कर रहा है और आपको अपने अकॉर्डिंग चलाने की कोशिश कर रहा है। I don't know ये रीडिंग कितनों से रेजोनेट करेगी, बट जो मैं समझ पा रही हूँ, इन कार्ड्स को रीड कर पा रही हूँ, वही मैं आपको बता रही हूँ। अगर आप कॉल टेक्स्ट मैसेज करो तो वो ऑक्यूपाई है third party के साथ, और अगर आप उनका अटेंड ना करो then उनको उनको गुस्सा आ जाता है कि आप कहाँ ऑक्यूपाई हो। तो आपको लेकर पॉजिटिव हैं, लेकिन third party को लेकर आपको कितना बुरा लग रहा है इसकी इन्हें बिल्कुल भी फिक्र नहीं है, बिल्कुल भी परवाह नहीं है। आपको लेकर सीरियस हैं, काफ़ी सोच रहे हैं, आपकी और third party situation के बीच में बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं, चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्हें पता है कि आप उनका वेट कर रहे हैं, सारे मसलों को ख़त्म करके आपकी तरफ एक्शन लेने का वेट कर रहे हैं, लेकिन स्टिल अपनी जिद पे अड़े हैं। अगर इन्होंने कोई शर्त रखी है आपके सामने, कोई टर्म एंड कंडीशन रखी है, तो उस कंडीशन के पूरे होने पर ही ये एक्शन लेंगे। आपकी एक नहीं सुनेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। बहुत जिद्दी हैं, बहुत स्टबर्न है। ओशो ज़ेन से चेक करते हैं कि आपका और इनका क्या फ्यूचर है, या आपको चुनेंगे कि third party को चुनेंगे। देखिए, अभी तो आप दोनों के रिश्ते में कॉम्प्रोमाइज़ ही चलेगा, इक्वल गिव एंड टेक नहीं चलेगा। आपके पर्सन का maximum future, sorry maximum focus future नहीं, third party रहने वाली है। लेकिन स्टिल कुछ कार्ड्स और निकालते हैं और चेक करते हैं। Going with the flow, okay, nothingness, and bottom में है हमारा पॉसिबिलिटी। यस, ये जो कार्ड्स आए हैं ये ये बता रहे हैं कि three to six months, three to six months लगेंगे third party situation को ओवर होने में। अगर इनकी लाइफ में कोई अनदर रोमांटिक पर्सन है तो उसको इनकी लाइफ से जाने में, और अगर इनकी लाइफ में इनकी फैमिली है तो इनकी फैमिली और आप दोनों के बीच में बैलेंस को मेंटेन करने में। डिवाइन की आपके लिए गाइडेंस है कि आपको स्ट्रेस नहीं लेना, आपको गो विद द फ्लो चलना है, third party situation के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना, अपने रिश्ते पर ज़्यादा फोकस करना है और अपने रिश्ते के लिए सब कुछ पॉजिटिव मैनिफेस्ट करना है। अभी जो मैं यहाँ पे फील कर पा रही हूँ, मैक्सिमम अटेंशन third party है, लेकिन यहाँ पर ये कहना भी गलत नहीं होगा कि आपके पर्सन आपको भी छोड़ नहीं पा रहे हैं। तो जहाँ वो आपको नहीं छोड़ पा रहे हैं वहाँ डेफिनेटली एक बिग होप है, एक बिग येस है कि next three to six months के बाद third party situation over होगी। एंड ये जो पर्सन अब आपको लेकर पॉजिटिव हैं, किसी भी जिद पर अड़े हैं, उस जिद को छोड़कर, अपने अहंकार को छोड़कर, third party situation को छोड़कर आपको चूज़ करेंगे एंड आप दोनों के रिश्ते में अबंडेंस होगी, बैलेंस होगा, ग्रोथ होगा, सक्सेस आपको मिलेगी। लेकिन एकदम से नहीं, जब भी आप रीडिंग देख रहे हैं थ्री टू सिक्स मंथ्स में third party situation over होगी। यहाँ पे एक चीज़ आपने नोटिस की होगी कि आपके पर्सन third party situation पर डेफिनेटली फोकस कर रहे हैं, उनके डोमिनेंट बिहेवियर को झेल रहे हैं या उनके मैनिपुलेशन का शिकार हैं, लेकिन आपको लेकर भी इक्वली चिंतित हैं, आप भी उनके माइंड में इक्वली चलते रहते हैं। वो बात अलग है कि चीज़ें अभी वेल बैलेंस नहीं हो पा रही, जो कि अभी थ्री टू सिक्स मंथ्स तक होंगी भी नहीं, क्योंकि कॉम्प्रोमाइज़ अभी आपके लाइफ में रहेगा, इक्वल गिव एंड टेक नहीं रहेगा। जितना ध्यान आप अपने पर्सन पे दोगे उतना ही ध्यान आपके पर्सन third party situation पे देंगे, जो आपको बहुत हर्ट करेगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि इनको कभी भी इनकी अवेकनिंग नहीं होगी या ये अवेयर नहीं होंगे। डेफिनेटली अगर आप गो विद द फ्लो चलते हो, एवरीथिंग पॉजिटिव मैनिफेस्ट करके चलते हो, तो here is the big possibility कि आपके पर्सन वापस लौट कर घर आएँ और third party situation आप दोनों की लाइफ से ओवर हो जाए। So I am damn sure कि third party situation आप दोनों की लाइफ से ओवर होगी, बट उसके लिए आपको पॉजिटिव रहना है, गो विद द फ्लो चलना है, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है और डेफिनेटली अपने पर्सन की वो बातों को एक्सेप्ट नहीं करना है जो आप डिज़र्व नहीं करते हो। कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस जो आपको सही नहीं लगती हैं उनको किसी भी कोस्ट पर एक्सेप्ट नहीं करना है। अपनी रिस्पेक्ट को स्पॉयल नहीं करना है, सेल्फ रिस्पेक्ट को मेंटेन करना है, खुद की वर्थ को पहचानना है और third party situation के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना, अपने कनेक्शन के बारे में डेफिनेटली पॉजिटिव मैनिफेस्ट कीजिए। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए रीडिंग। आई होप आप लोगों से रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। अगर रेजोनेट की है, पसंद आई है तो please do like, share and comment. Friends three to six months का टाइम आपको देना ही होगा third party situation को ओवर करने में, क्योंकि अभी third party situation का इन्फ्लुएंस इनकी लाइफ में इतना ज़्यादा है कि ये आपके कनेक्शन के बारे में बहुत कुछ सोचकर भी एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। ठीक है, तो उतना टाइम आपको देना ही होगा और उतने टाइम में आपको अपनी लाइफ पे फोकस करना है, अपने ग्रोथ पे फोकस करना है, इस कनेक्शन के बारे में सब कुछ पॉजिटिव मैनिफेस्ट करना है। Definitely third party situation over होगी एंड आप दोनों के रिश्ते की एक बेहतरीन शुरुआत होगी। So bye for now friends, for more clarity you can book your personal paid readings too. अभी के लिए इतना ही। Thank you so much for watching, take care.